इस मंच पर बेहद खास मेहमान हमसे इस वक्त जुड़े हुए हैं, वर्चुअली जुड़े हुए हैं, और उसकी वजह यह है कि वो एक कुछ ऐसा कर रहे हैं जो आ, आ, शायद ही इतिहास में किसी विधायक ने कभी किया होगा। पूर्व मंत्री संजय सत्येंद्र पाठक, बीजेपी के बड़े नेता और विजय राघवगढ़ से विधायक इस वक्त हमारे साथ LIVE जुड़ रहे हैं। और यूं तो तमाम जो प्रत्याशी होंगे या विधायक होंगे उनको अभी चुनाव में जाने का वक्त है, लेकिन ये प्रत्याशी के तौर पर इस वक्त अपने विधानसभा क्षेत्र विजय राघवगढ़ में हैं और वो जनमत संग्रह करवा रहे हैं। ये ऐलान कर दिया है कि यदि 50% से ज्यादा वोट उन्हें नहीं मिलते हैं इस जनमत संग्रह में तो वो चुनाव ही नहीं लड़ेंगे। तो अक्सर सुर्खियों में रहते हैं संजय सत्येंद्र पाठक, पूर्व मंत्री और विजय राघवगढ़ से विधायक, तो हमसे सीधे जुड़े हुए हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका IBC24 के जनसंवाद में।
जी, बहुत धन्यवाद। IBC24 के माध्यम से मैं आपके सारे व्यूअर्स, जितने भी दर्शक हैं, उन सबको प्रणाम करता हूं और उनका अभिनंदन करता हूं। और थोड़ा सा आपको करेक्ट करना चाहता हूं कि मैं प्रत्याशी के तौर पे यहाँ पे जनमत संग्रह नहीं करा रहा हूँ। यहाँ मैं ने, नेता नहीं, बेटा के रूप में अपने परिजनों के बीच जन जन का जनादेश लेने आया हूँ कि बताएं, मुझे निर्देश दें कि क्या मैं अगला चुनाव लड़ूं या ना लड़ूं, प्रधान सेवक बनूं या ना बनूं।
संजय जी, संजय जी, ये ये अक्सर आप चौंका देते हैं। कई बार आप, हमने केदारनाथ के जो आपदा थी उस वक्त देखा था, हेलीकॉप्टर लेकर आप केदारनाथ पहुंच गए थे।
जी
अभी फिर हम देख रहे हैं कि सुर्खियों में इस कदर आप काबिज हैं कि भारत में ऐसा कोई विधायक इससे पहले तो नहीं होगा जिसने विधायक रहते हुए जनमत संग्रह करवा लिया होगा। तो इसकी वजह क्या है?
भाई साहब, भारत का तो मुझे नहीं मालूम, कुछ पत्रकार साथी अभी जो आए आपकी मीडिया के, अभी आपके चैनल के भी, उनका ये कहना था कि डेढ़ लाख के आसपास का जो जनादेश आ रहा है सामने, ये पूरे विश्व में मतलब इसका गिनीज बुक में नाम जाना चाहिए था। आपने उनको क्यों नहीं बुलाया? कितना बड़ा जनमत संग्रह कोई नहीं करता, इतना बड़ा सर्वे कोई नहीं करता। लेकिन मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ कि सर्वे नहीं है। मैं पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ भारतीय जनता पार्टी के एक साधारण कार्यकर्ता के रूप में, एक विधायक, एक प्रधान सेवक के रूप में अपने क्षेत्र में विकास के कार्य और लोगों के निजी जीवन की परेशानियां, उनके कष्ट हरने का काम करता आ रहा हूं। मेरे मन में एक ऐसा विचार आया कि क्यों ना मैं अपने ही कार्यों का स्वयं व्यक्तिगत तौर पर मूल्यांकन करूं कि मैं जिस जन अपेक्षाओं में खरा उतर रहा हूं कि नहीं, मैं जिस परिवार की सेवा कर रहा हूं उस परिवार के आधे हिस्से का भी दिल जीत पाया कि नहीं। क्योंकि मैंने जीवन में जब पहला विधायक का चुनाव लड़ा, उसी दिन मैंने बोला था कि मैं सत्ता पे नहीं, दिल पे करना चाहता हूं, और दिल पे वही राज करता है जो लोगों को मूलभूत सुविधाएं, शासन वाली योजनाओं का लाभ और समय पर उनके अच्छे और बुरे समय पर दुख और दर्द के साथ में खड़ा हो। तो मैंने सब कुछ किया। तो जैसे एक बच्चा कक्षा से लेकर बारहवीं तक साल भर मेहनत करता है, फिर परीक्षा देता है और परिणाम की प्रतीक्षा करता है। उसी प्रकार मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी अपने जीवन का मूल्यांकन करूं कि जो मैं इतनी सेवा कर रहा हूं तो इसका मेरे परिजन यानी मेरे विधानसभा क्षेत्र के लोग, इसका आधा प्रतिशत, आधा आधा प्रतिशत का मतलब होता है पचास प्रतिशत भी लोगों का दिल जीत पाया हूं कि नहीं। देखिए, चुनाव जीतने के लिए चालीस, बयालीस, तैंतालीस परसेंट वोट पर्याप्त होती है, लेकिन दिल जीतना चाहिए, क्योंकि जहां एक तरफ आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की केंद्र की योजनाओं का लाभ दिला रहा हूं, वहीं प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की सरकार और शिवराज जी की योजनाओं का लाभ भी दिला रहा हूं, साथ में व्यक्तिगत हित भी लोगों का कर रहा हूं। तो ऐसे बनता है, मेरे, मेरे मन में आया कि एक बार मैं स्वयं का आकलन करूं।
तो संजय जी, लेकिन ये जो रुझान आ रहे हैं, मतगणना भी पूरा चुनावी माहौल हम कहें कि पहले से ही देखने मिल गया, कम से कम एक विधानसभा सीट पर जो रुझान आ रहे हैं, ये तय हो गया कि चुनाव मैदान में संजय सत्येंद्र पाठक फिर विजय राघवगढ़ से उतरेंगे।
जी जी बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल ये तय इसलिए नहीं होगा कि चुनाव मैदान में कौन उतरेगा ये पार्टी की तरफ से पार्टी तय करेगी, लेकिन मैं चुनाव लड़ूं या नहीं लड़ूं, मैं इस योग्य हूं कि नहीं, मैं पचास प्रतिशत लोगों का दिल और उनकी अंतरात्मा में अपना स्थान बना पाया हूं कि नहीं, ये तो मैं अपना निजी व्यक्तिगत सर्वे कर रहा हूं या जनादेश प्राप्त कर रहा हूं। अगर जब पचास प्रतिशत से ऊपर परिवार के लोग, परिजन के लोग, इस क्षेत्र के नौजवान, माताएं, बहन, बेटियां सब जाकर मुझे आदेश करेंगे, तब मैं अपनी बात पार्टी के समक्ष रखूंगा। फिर पार्टी का जो निर्णय होगा, पार्टी जिसको भी प्रत्याशी बनाएगी, अगर मुझे आदेश करेगी तो मैं लड़ूंगा, पार्टी किसी और को निर्देश देगी तो उसका कार्य करूंगा।
अब आप 50 फीसदी से ज्यादा अगर वोट जनमत संग्रह में ही हासिल करेंगे तो जाहिर सी बात है आप ही चुनाव लड़ेंगे। हालांकि संजय जी, कांग्रेस ऐसा कह रही है कि उनके भावी प्रत्याशी का मनोबल तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं आप।
देखिए, दोनों बातें हैं। ये एक पहली बात जो आपने बोली कि पचास प्रतिशत से ऊपर जनमत संग्रह अगर आप प्राप्त करते हो तो आप ही लड़ेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में बहुत सारे कार्यकर्ता ऐसे हैं जो विधायक बनने के योग्य हैं, तो पार्टी जिसको तय करेगी वो विधायक बनेगा। <clears throat> दूसरी बात, जो कांग्रेस कह रही है कि कार्यकर्ताओं का मनोबल तोड़ने का काम है, मैं बिल्कुल ना किसी का मनोबल तोड़ रहा हूं, ना किसी के सामने चुनौती पेश कर रहा हूं, और ना ही इस जनादेश के माध्यम से मैं दुनिया के सामने ऐसा कुछ कर रहा हूं। मैं तो स्वयं का आकलन कर रहा हूं कि मैं अगर ईमानदारी से सेवा करता हूं तो लोगों का अभी तक मैं मन, दिल, दिमाग जीत पाया कि नहीं, विश्वास अर्जित कर पाया कि नहीं। और आज जो हो रहा है यहाँ पे, आपका चैनल भी लाइव दिखा रहे हैं, ये मेरे ख्याल से विश्व में पहली बार होने जा रहा है कि एक लाख चालीस हजार के लगभग मतदाताओं ने अपने जनादेश का प्रयोग किया और अब इसका परिणाम सामने आ रहा है। ये अद्भुत है, अविश्वसनीय है, अकल्पनीय है। जिस समय मैंने ये प्रण किया था कि पचास प्रतिशत से ऊपर अगर लोग मुझे अपना आशीर्वाद देंगे तभी लड़ूंगा, तब सोचा नहीं था कि इसका स्वरूप इतना बड़ा हो जाएगा। और आज देखिए, सब कुछ सामने, सब कुछ लाइव है और ईश्वर की जो आदेश होगा, जनता का जो आदेश होगा, परिजनों का जो आदेश होगा, उसका पालन होगा।
संजय जी, दो खबरें बड़ी चर्चा में हैं या सुर्खियों में हैं। पहला तो आपका जनमत संग्रह और दूसरा शिवराज जी का कैबिनेट विस्तार।
जी जी
तो हम अपेक्षा करें कि आ, महाकौशल में प्रतिनिधित्व जो है बढ़ेगा और एक नाम आपका भी होगा?
जी। देखिए, महाकौशल में मुझसे भी बेहतर, मुझसे भी अनुभवी और मुझसे भी उम्र दराज बहुत सारे भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं। पार्टी अगले आगामी चुनाव को देखते हुए, अपनी रणनीति को देखते हुए, क्षेत्रीयता को देखते हुए और आने वाले इलेक्शन में कहां से किसको ला, आगे लाके पार्टी के लिए ज्यादा हित होगा, क्षेत्र में बैलेंस ज्यादा बेहतर बनेगा, जो पार्टी तय करेगी वही बेहतर होगा।
सर, आपको ऐसा लगता है कि जिस तरह से महाकौशल की सियासी उपेक्षा के आरोप कांग्रेस लगाती आई थी और इस बार लगभग ये तय हो रहा है कि अगर विस्तार होगा तो बुंदेलखंड, महाकौशल और एक विंध्य को एक एक मंत्री मिल जाएगा, इसमें क्या कुछ विलंब हो गया आपको लगता है सर?
देखिए, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से किए जाने वाला प्रश्न है। मैं बहुत कनिष्ठ कार्यकर्ता हूं पार्टी का, इस तरह बेहतर होगा कि इस प्रश्न को पार्टी के किसी वरिष्ठ फोरम पे रखें।
सर, सवाल इसीलिए सवाल इसीलिए पूछ रहा हूं क्योंकि इसको एक पॉलिटिकल विषय भी बनाया गया है कि महाकौशल की या विंध्य की उपेक्षा एक मौजूदा सरकार ने की और 18 में बहुत प्रतिनिधित्व दिया गया था इन दोनों ही अंचलों को।
मुझे पूरा विश्वास है, पूरी उम्मीद है कि महाकौशल से और विंध्य से स्थान इस बार जरूर मिलेगा। और मैं आज भी आज आपको बोल रहा हूं कि अभी नवंबर में चुनाव जाएंगे, दिसंबर में परिणाम निकल जाएंगे और आज अगर वर्तमान में चुनाव होते हैं तो 138, 140 सीट भाजपा को मिल रही है। लेकिन जैसा माननीय अमित शाह जी का आदेश निर्देश हम लोगों का मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है कि 150 सीट पार करना है, तब आज आपको बोल रहा हूं, इसको महाभारत के संजय से मत जोड़िएगा, मैं आज का संजय हूं। आज आपको मैं बोल रहा हूं कि ये जो परिणाम सामने आ रहे हैं, जो आज के जनादेश के, इन परिणामों में केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ साफ दिख रहा है, प्रदेश सरकार की योजनाओं का लाभ साफ दिख रहा है, लाडली बहनों का स्नेह प्रेम आशीर्वाद दिख रहा है, किस प्रकार से बहनें उमड़ के आई वोट करने एक जनादेश के लिए। तो मुझे भी भाजपा के कार्यकर्ता मान के भी जनादेश मिल रहा है। तो इन योजना का जो लाभ है ये नीचे स्तर पर जा रहा है, तो इसका आप बिल्कुल मान के चलिए। संजय आज आपसे बोल रहे हैं कि आने वाले चुनाव के बाद पूर्ण बहुमत के साथ 150 सीटों के आसपास भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, सरकार बनाएगी और Madhya Pradesh के सभी रीजन का बैलेंस बना के मंत्रिमंडल का भी विस्तार होगा और बहुत अच्छे से जनहितैषी योजनाओं के साथ माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, माननीय जेपी नड्डा जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश में और देश में सरकार में अच्छा कार्य करेगी।
तो एक बड़ा दावा IBC24 जनसंवाद के इस मंच से पूर्व मंत्री और बीजेपी के विधायक विजय राघवगढ़ से संजय सत्येंद्र पाठक कह रहे, कर रहे हैं, कह रहे हैं कि 150 पार का सर्वे कांग्रेस का कुछ भी हो, लेकिन उनको नजर आ रहा है कि यहाँ 150 पार बीजेपी जरूर कर रही है। हालांकि उन्होंने कहा कि उन्हें महाभारत के संजय की संज्ञा ना दी जाए, लेकिन दावा बड़ा है। और चूंकि आप अपने विधानसभा क्षेत्र में ही हैं इस वक्त संजय जी, मैं ये भी जानना चाहूंगा
उस दावे में उस दावे में मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा, मैं उस दावे में एक चीज जरूर कहना चाहूंगा कि मैं अभी अंक गणित में नहीं जाना चाहता कि 136 होंगे कि 156 होंगे कि एक होंगे।
जी
एक करोड़ प्रतिशत भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, इसको दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। लाडली बहना हो, चाहे लाडली लक्ष्मी हो, चाहे बूढ़ी माँ हो, चाहे नौजवान हो, यहाँ प्रण कर के रखा हुआ है और सरकार भाजपा की आएगी। ये आपके माध्यम से कह रहा हूँ, मेरे वीडियो को संभाल के रखिएगा।
बेशक आपका वीडियो संभाल कर रखा जाएगा और इस वक्त भी हम कहें कि करोड़ों की तादाद में लोग जो हैं, हमारे दर्शक जो हैं, वो न सिर्फ IBC24 news channel पर बल्कि डिजिटल माध्यमों पर भी LIVE इस वक्त आपको देख रहे हैं और हो सकता है कि बहुत से हमारे अलावा बहुत से दर्शक इस वीडियो को आपके संभाल कर रखें। आप अपने विधानसभा क्षेत्र में हैं सर, क्या लगता है आपको, चूंकि रिपोर्ट कार्ड तो सबका तैयार होना है, हालांकि ये बात और है कि आपको तो पहले ही फीडबैक पब्लिक का इस जनादेश संग्रह, जनमत संग्रह के जरिए हासिल हो जा रहा है, लेकिन आपके विजय राघवगढ़ के विकास के मुद्दों की अगर हम बात करते हैं, वहाँ जो बाईपास की बात है, कैमोर, बरही, विजय राघवगढ़ के, विजय राघवगढ़ के, तो ये सैंक्शन तो बहुत पहले हो गए थे, इनका निर्माण कार्य, ये, ये स्थिति क्या है सर कि अब तक ये पूरा नहीं हुआ है, किस तरह देख रहे हैं आप?
जी। मुझे मिले। देखिए, बरी, बरी, बरी बाईपास के लिए नब्बे करोड़ रुपए स्वीकृत हो गए थे, लेकिन बाईपास में सत्तर से अस्सी प्रतिशत जमीन प्राइवेट जमीन है और उसके भूमि अधिग्रहण की कार्रवाई चल रही है। मैं नहीं चाहता कि किसी किसान से जबरन जमीन छीनी जाए, तो उसका नेगोशिएशन भी निचले स्तर पे चल रहा है कि जो शासन का नियम है कि मूल जमीन की गाइडलाइन रेट का डबल ढाई गुना दिया जाएगा, तो उस प्रक्रिया में अभी स्थिति है और लगभग वहां पे भूमि अर्जन की कार्रवाई की लिस्ट पूरी कंप्लीट हो चुकी है। इसी प्रकार विजय राघवगढ़ में भी निजी भूमि है, तो भूमि अर्जन लेने में थोड़ा समय लग रहा है, उसका भी छब्बीस अट्ठाईस करोड़ रुपए स्वीकृत होकर आ चुका है और टेंडर की प्रक्रिया पे है। ऐसे ही कैमोर में भी बाईपास स्वीकृत है, पैसा भी आ चुका है, उसमें भी निजी भूमि आ रही है कहीं कहीं, तो इसीलिए भूमि अधिग्रहण में किसी किसान को रुष्ट किए बिना उनकी सहमति लेके करना है, इसलिए थोड़ा एक आध महीने का विलंब है। मुझे उम्मीद है कि अगले एक डेढ़ महीने में अगर चुनाव आयोग जल्दी आचार संहिता नहीं लगाता है तो अक्टूबर तक में हमारे टेंडर भी इसके हो जाएंगे।
जी।
और किसी कारणवश अगर चूक भी गए तो मेरे विधानसभा क्षेत्र के लोगों को मालूम है कि प्रधान सेवक मुझे ही बनाना है, तो मैं जब बैठा हूं तो पुलिया भी बनेगी, रोड भी बनेगी, महानदी का ब्रिज भी बनेगा, उसका भी अट्ठाईस करोड़ रुपए सैंक्शन होके आ गया है।
जी।
सारी चीजें बनेगी, अगले तीन से चार महीने के अंदर सारे काम फुल स्पीड चलेंगे।
जी, और निर्माण तो सर श्री हरिहर तीर्थ का भी हो रहा है।
देखिए, वो बिल्कुल राजनीति से एकदम अलग विषय है, उसको ना चुनाव से कृपया करके ना राजनीति से जोड़ें, वो नितांत अंतरात्मा का विषय है। सनातनी परंपरा में जन्म लिया हूं, परम पूज्य बाबूजी पंडित सत्येंद्र पाठक जी के माता निर्मला पाठक जी के पुत्र के रूप में परम पूज्य गुरुदेव दद्दा जी के आशीर्वाद से और रामभद्राचार्य जी के चरणों के सेवक के रूप में मेरे मन में एक विचार आया कि एक ऐसा तीर्थ का निर्माण हो जहां पे हर गरीब जा सके, हर निशक्त जा सके, हर बेसहारा जा सके, जो निराश्रित है, जिसको कोई ले जाने वाला नहीं है। उनके मन में कुंठा रह जाती थी कि मैं भी इस लोक से परलोक जाने के पहले अपना परलोक सुधार लूं और मैं भी चार धाम यात्रा कर लूं, मैं भी तीर्थ कर लूं। वो नहीं कर पाते थे, पैसे के अभाव में, अर्थ के अभाव में, किसी अन्य अभाव में। तो एक ही स्थान पे चारों धाम के मंदिर हो, बारह ज्योतिर्लिंग हो, नौ देवियां हो, निषाद राज्य का मंदिर हो, शबरी माता का मंदिर हो, भगवान श्री राम का अयोध्या में बनने वाले मंदिर की प्रतिकृति हो, और साथ में भारत माता का मंदिर और विश्व की सबसे ऊंची एक सौ आठ फीट की अष्ट धातु की प्रतिमा भगवान परशुराम जी की और भगवान श्री कृष्ण के विराट स्वरूप। ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट कह लीजिए, या ये कह लीजिए मेरे जीवन का अंतिम लक्ष्य, क्योंकि दस बारह साल के अंदर ही राजनीति से संन्यास लेके मुझे वही हरिहर तीर्थ में लोगों की सेवा करनी है, इसलिए उस राजनीति से अलग विषय है।
राजनीति से अलग विषय सर ज़रूर आप कह रहे हैं और निजी प्रयास भी इसके पीछे आपके हैं, बता भी रहे हैं, लेकिन सर इस चुनावी साल में अगर हम देखते हैं तो धर्म पथ पर ही ये राजनीति चल रही है। वहाँ कांग्रेस जब मंदिर और ऐसे तीर्थ स्थलों पर पहुंचती है तो सियासी तंज भी होते हैं। ये आप किस तरह से देखते हैं कि तमाम जो सियासतदान हैं या जनप्रतिनिधि हैं, उनके जोर जो है इस चुनावी साल में ज़्यादा हिंदुत्व की ओर या प्रखर हिंदुत्व की ओर नजर आ रहा है?
नहीं, उनका चुनावी हिंदुत्व है। आप समझिए, अभी जैसे चुनाव नजदीक आता है तो उन्हें बड़े-बड़े संत की भी याद आने लगती है, उनके आयोजन होने लगते हैं, साधु संतों का सम्मान होने लगता है, हनुमान जी भी याद आते हैं, राम जी भी याद आते हैं।
जी।
लेकिन आप अगर इतिहास में जाते हैं कि इतिहास बिल्कुल नहीं भूला करिए, इतिहास में इनको कभी इस प्रकार के आयोजन करते आप लोगों ने देखा? कांग्रेस के लोगों ने या अन्य विपक्षी दल के लोगों ने? इन लोगों ने तो राम मंदिर में पट बंद कराने वाले भी यही थे और ये हमारे ऊपर गोलियां चलवाने वाले भी यही थे। आज राम मंदिर का जब लोकार्पण होने की स्थिति बन गई है तो अब ये धर्मावलंबी बन रहे हैं। ये, ये चुनावी ढोंग है, ये सिर्फ राजनीतिक में उपयोग के लिए, इसको लाभ लेने के लिए अपने आप को धर्मप्रिय बता रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बिल्कुल, इसको अब हम इनको अधर्मी तो नहीं कह सकते, लेकिन ये चुनावी धार्मिक लोग हैं।
सर वो कांग्रेस के नेता इस पर यह भी कहते हैं कि हम जब करते हैं तो हमें चुनावी हिंदू बता दिया जाता है और आप लोग जो है वो सीधे तौर पर हिंदुत्व पर को लेकर ही आप लोग पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
देखिए, मैं, मैं आपके सामने बैठा हूं, एक सौ इकतीस सवा करोड़ शिवलिंग निर्माण में महायज्ञ महारुद्र शिव में परम पूज्य गुरुदेव पंडित देव प्रभाकर शास्त्री दद्दा जी के सानिध्य में मैं खुद रहा हूं।
जी। जी।
ये बताएं कितने यज्ञ में रहे, ये कितने यज्ञ किए? देखिए, ये करें तो हम इनको बोल देते हैं, इनके ऊपर आरोप लगाते हैं, ऐसा ही कहते हैं। अगर ये जीवन भर करें, ये अपने आचरण में लाएं, ये सही में सनातन धर्म का पालन करें, ये सही में ईश्वर के प्रति अपनी आस्था प्रकट जीवन भर करें तो माने। ये चुनाव के पहले क्यों करते हैं? अगर चुनाव के पहले करेंगे तो ऐसे ही बोला जाएगा ना। अगर जीवन में अपने उतार लें आचरण, राम के आचरण उतार लें, लक्ष्मण के आचरण उतार लें, अगर ये प्रभु श्री राम का और लक्ष्मण का और हनुमान जी के अनुसरण भी करें तो हम मानते हैं। ये कथनी और करनी कि हम दिखाने के लिए धार्मिक हो गए चुनाव के पहले, लेकिन कर, आ, कर, कर उसमें करने में ये कहीं पे भी भगवान श्री राम का अनुसरण करते नहीं दिखते, ये भगवान श्री हनुमान जी का अनुसरण करते नहीं दिखते, ये लक्ष्मण जैसे भाई का अनुसरण करते नहीं दिखते। ये सत्ता कैसे चलानी है, लोगों को कैसे हृदय जीतना चाहिए, लोगों को कैसे उनके दुख में साथ देना चाहिए, कहाँ थे आखिर कोरोना काल में? इतने धार्मिक हो तो कोरोना काल में अपने घर में क्यों थे?
लेकिन सर क्या इसमें, इस पे, इस पे
ये जनता जब भूखे मर रही थी, जब चार महीने लॉकडाउन था, बाजार बंद थे, दुकान बंद थी, सब्जी नहीं मिल रही थी, किराना नहीं मिल रहा था, राशन नहीं मिल रहा था, बच्चों को दूध बिस्किट नहीं मिल रही थी, तब ये लोग कहाँ थे?
जी।
जब रेमडेसिविर के इंजेक्शन के लिए लोग मर रहे थे, एक एक लीटर ऑक्सीजन के लिए लोग एक एक सांस के लिए तरस रहे थे, तब कहाँ थे कांग्रेस के लोग? ये ये कैसे धार्मिक लोग हैं जिनके अंदर दूसरों के प्रति दया ना हो, वो कभी धार्मिक नहीं हो सकता। गरीब के प्रति दया होनी चाहिए, मरीज के प्रति दया होना चाहिए, लोगों के दुख में खड़े होना चाहिए। मैं आपके चैनल के माध्यम से पूछता हूं, आपका चैनल उस समय चल रहा था, आप बताएं कौन सा कांग्रेस का नेता सड़क में उतर के और कोरोना काल में लोगों की मदद कर रहा था? लोगों के यहाँ मृत्यु हो जा रही थी, लोग लाश नहीं जला पा रहे थे, जिनके यहाँ लाश जल गई थी वो अस्थियां लेके इलाहाबाद नहीं जा पा रहे थे, जिनके यहाँ तिलक चढ़ गया था उस सात दिन के अंदर शादियां नहीं कर पा रहे थे। बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हुई कि बच्चा पैदा हो रहा है, अस्पताल नहीं जा पा रहे, पता नहीं लोगों को आईसीयू के बेड नहीं मिल रहे थे। कहाँ थे तभी कांग्रेस के लोग? देखिए, धर्म केवल भगवान के सामने अगरबत्ती लगाने का नहीं होता।
आ,
धर्म यानी धर्म धार्मिकता का, अपने मंदिरों का, अपने देवताओं का अनुसरण भी तो करो।
सर एक इससे जुड़ा हुआ सवाल फिर एक विषयांतर करूंगा।
उन्होंने जो पद प्रदर्शित किया है, चाहे वो श्री राम ने किया हो, चाहे कृष्ण जी ने किया हो।
लेकिन सर, लेकिन सर आप लोग भी, आप, आ, आप लोग भी छिंदवाड़ा में जाकर ही हनुमान लोक का आ, शिलान्यास करते हैं, मुख्यमंत्री जी ने किया हुआ है।
नहीं, ऐसा ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है।
तीन सौ चौदह करोड़ रुपयों की लागत से जाम सावली में लोग जो तैयार होना है।
आप, आपने देखा कि, कि, कि सलकन देवी का भी हो रहा है, राम राजा का भी हो रहा है, आदि शंकराचार्य जी का भी बन रहा है, अपने जाना पाव में परशुराम जी का बन रहा है, सागर में रविदास जी का बन रहा है, वहां आपके छिंदवाड़ा में हनुमान जी का बन रहा है, विजय राघवगढ़ में हरिहर धाम जो मैं बना रहा हूँ लोगों के साथ मिलके, उसमें भी तो पार्टी के कार्यकर्ताओं का सहयोगी साथियों का भी उसमें आशीर्वाद है, सहयोग है। ऐसा नहीं है, Madhya Pradesh के सभी धार्मिक तीर्थ क्षेत्रों का उद्धार माननीय शिवराज जी के नेतृत्व में, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में हो रहा है।
जी सर, इधर अगर कुछ राजनीतिक तौर पर बात की जाए तो बीजेपी इस बार आगे निकल गई प्रत्याशियों के ऐलान होने में। उनतालीस प्रत्याशी ऐसे हैं जिनको मौका ज़्यादा मिल गया चुनावी तैयारी का, क्योंकि आपको चुनाव लड़ने का एक लड़वाने का भी एक लंबा अनुभव है, तो लेकिन कई जगह ऐसी स्थितियां हैं, कटनी जिले की एक सीट पर भी ये स्थिति हमने देखी कि बहुत से लोग जो टिकट चाहते थे वो असंतुष्ट हैं।
जी।
चंबल से या बुंदेलखंड की कुछ ऐसी सीटें हैं जहां पर टिकट की आस में कुछ प्रत्याशी जो हैं वो इस्तीफे तक दे रहे हैं। तो ये सर जल्दी टिकट देना ये कहीं आपको स्ट्रेटेजिकल किस तरह से लगता है?
देखिए, कटनी के तो विषय में आपको स्पष्ट रूप से बता दूं, बड़वारा में एक सीट घोषित हुई है, धीरेन्द्र सिंह हमारे प्रत्याशी हैं, बहुत अच्छे प्रत्याशी हैं, और कहीं किसी प्रकार का कोई असंतोष अभी तक ना पार्टी के समक्ष आया है ना किसी के समक्ष आया है।
जी।
मीडिया का कोई भाई जाके किसी को कुरेद के बोले कि तुम्हारी भी इच्छा थी तो शायद जवाब दे देगा हाँ थी, लेकिन कहीं कोई विरोध का एक भी स्वर नहीं आया। और ये वही उनतालीस सीटें हैं जो पार्टी ने घोषित की हैं, जो पिछली बार हम नहीं जीत सके थे।
जी।
और आज हम ये कह रहे हैं, हमें हालांकि आंकड़ा नहीं देना चाहिए, लेकिन न्यूनतम अस्सी प्रतिशत इसमें से हमारे अगले आने वाले चुनाव में जीत के आएंगे।
जी
इस उनतालीस में से हम थोड़ा बहुत गुंजाइश इसलिए छोड़ते हैं क्योंकि परिणाम थोड़ा ईश्वर के ऊपर और जनता जनार्दन के ऊपर भी छोड़ा जाए।
जी।
सभी मैं बता दूंगा तो फिर आगे क्या करेंगे, इसीलिए ये उनतालीस में से अधिकतम लोग जीत के आएंगे।
सर लेकिन आज जी कांग्रेस ने आज आ, निर्वाचन आयोग में शिकायत की है कि ये पहले प्रत्याशी घोषित कर दिए गए हैं और करोड़ों का खर्च किया जा रहा है प्रत्याशियों की ओर से, और चुनाव आयोग जो है ये खर्च की गणना का हिसाब जो है अब से शुरू कर दे या निगाह रखे। क्या कहेंगे? आज ये एक शिकायत की गई है अनुपम राजन जी को कांग्रेस की ओर से।
देखिए तक देखिए कांग्रेस को तो सब चीजों से शिकायत होगी। यहाँ पे भी मैं मतदान करा रहा हूँ या जनादेश ले रहा हूँ, जिसको आज चल रहा है, एक लाख चालीस हजार से ऊपर लोग लाइव Facebook पे, YouTube में और आ, सोशल मीडिया के विभिन्न फोरम में और चैनलों के सामने वोटिंग हो रही है। उसके बाद भी लोग आरोप लगा सकते हैं कुछ भी।
जी
तो आरोप लगाना तो कांग्रेस का काम है। अगर कांग्रेस आरोप नहीं लगाएगी, शिकायतें नहीं करेगी, तो विपक्ष की भूमिका में दिखेगी कहाँ?
हम्म।
और कांग्रेस को और अच्छे से आरोप लगाना चाहिए और शिकायतें करनी चाहिए, क्योंकि इनको विपक्ष की भूमिका में और अभी दक्ष होने की आवश्यकता है, क्योंकि अगला पांच साल फिर हम सत्ता में आने वाले हैं, तो इनको अपनी विपक्ष की भूमिका के लिए अभी से और अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहिए। करने दीजिए शिकायत। रही बात चुनाव आयोग की, तो सबके नियम होते हैं, कानून होते हैं। अभी चुनाव की आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, इसलिए चुनाव आयोग इसमें कुछ कर ही नहीं सकता।
जी तो सर आप आश्वस्त हैं कि विजय राघवगढ़ में कमल भी खिल रहा है और यहाँ Madhya Pradesh में भी जैसा आपने कहा कि इतनी सीटें आएंगी और सभी अंचलों में क्षेत्रीय संतुलन बैठा लिया जाएगा।
एक लाख प्रतिशत Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, इस बात को नोट कर लीजिए।
और
और विजय राघवगढ़ में कमल जो है तो पता नहीं कितने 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 कार्यकाल तक खेलता रहेगा, इसका अभी कुछ नहीं कह सकते, जीवन पर्यंत के लिए खेल गया है यहाँ पे। और आपका चैनल को मैं आमंत्रित करता हूँ, कृपया आए और विजयराघवगढ़ विधानसभा क्षेत्र के अन्य बूथों में लोगों में बीच में जाके देखें। कटनी जिले की चारों सीट, Madhya Pradesh की अधिकतम सीट जीत के हम मतलब सरकार के जितनी चाहिए उससे बहुत ऊपर सीट जीत के सरकार बनाने जा रहे हैं।
बहुत बहुत शुभकामनाएं सर आपको और बहुत बहुत धन्यवाद IBC24 जनसंवाद के इस मंच से जुड़ने के लिए।
जी, धन्यवाद जी, Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। आपके सभी व्यूअर को और दर्शकों को प्रणाम करता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो हमने देखा कि IBC24 जनसंवाद के जरिए कटनी की जनता के मुद्दों को हमने जनप्रतिनिधियों के सामने रखा है और सियासी मुद्दों पर भी सीधे तौर पर बातचीत की है।
धन्यवाद जी।
सत्र दर सत्र सियासतदान हमारे साथ LIVE जुड़ते चले गए और हर एक मुद्दे पर हमने बातचीत करने की कोशिश की। अभी-अभी पूर्व मंत्री और।